साथियो आप सभी के लिए मैंने एक कमेंटमेंट किया था कि आपको जीके यानि जेनरल अवेरनेस का पूरा टॉपिक कवर करवांगा वो भी फ्री अफकॉर्स ऑन यूटूब तो साथियो यह दूसरा वीडियो है पहला वीडियो नहीं देखें तो आप जल्दी से जाकर दे तो साथियो दीरे दीरे आप पढ़ते रही है जैसे जैसे वीडियो करा रहा हूं वैसे वैसे आपको देखते जाना है और नोट्स बनाना है तो चलिए आज हम कवर करेंगे प्रमोख वेक्तियों के समाधी अस्थल तो जैसे राजगाट किनका समाधी अस्थल है तो महातमा भावके थे जोहरल नहरू आप इस ट्रिक से याद कर सकते हैं बीजे घाट किनका समाधी अस्थल है तो लाल बादु सास्तरी का समाधी अस्थल बीजे घाट है और सकती अस्थल और इंदरा गांधी जैसे की काफी सकती साली नेता थी और तो यहां पर इंदरा गांधी का स समाधियस्थल सकतियस्थल हो जाएगा और чтоб चौध Although और छौधरी चौण सिंग किसानों कि जाने・ने निद्गा taken और इसलिए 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 समाधियस्थल गिसान गाट के नम से जाता जाता है नेक्स्ट सवाल है सोरी नेक्स्ट अभी हम बात करेंगीमर मुरार संद्र परसाЗ कि समाधियस्त्र को सिहातर हों मेंigos Dr. Vimar700 के समाधियस्तर को कहते हैं कि दोस्तों आपका एक टॉपिक खत्म हो गया एक से दू मिनिट में आपका एक टॉपिक करतं हो ओगा लेकिन आपको एक दीन में डिसकते हो फरी यह उlorत नाम मतलब common name जो होते हैं common name तो आप लोग English मेडियो मुझा लिए बताता हूं common name पूछा जाता है सभी exams में एक number के common name पूछा जाता है जैसे the father of nation किन को कहा जाता है महात्मा गांदी तो इस टाइप से सवाल के नाम से किनिये जाना जाता है महात्मा गांदी को लोग पुरुस के नाम से सरदार बल्ला पैपर्डेल को जाना जाता है और नेक्स्ट देश रतन के नाम से जानता है डॉक्टर रजेंदर परसाद को और बहारत कोकिला के नाम से जानता है सरोजनी नाइडू को और स्वर कोकिला के नाम से जाना जाता है आप लोग होता है यह स्वर कोकिला के नाम से जाना जाता है और आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए महा माना किन को कहते हैं तो पंदित मदर मौहन माल वीर जी को महा माना की अबादि दी लिए और सीमान्त गांदी कहते हैं खान अbdul कि आध़ल कि इनकिस्ट बहारत की अंत्रिक सुरक्षा बेवस्ता मतलब भारत कि कुछ फोर्शेस का अस्ठापन आजम हम बताएंगे तो संगठन का नाम पहले तो आई वी का अस्थ अपना उनने सो बीस में हुआ था और इंसेजी का उननी सो आटालीस में हुआ था सुल्ला जुलाई को इवेन आप एक बार चेक कर सकते हो मैं कन्फर्म नहीं हूं और केंद्री ये रिजर पुलिस फोर्सी एर प नाइस सो त्रिये सट इसवी में सीबी आई की सपना की गई थी इनकी की श्टपना 1902 में किया गया था अप लोग ज्यान रखे गा और वीज़़ सेफ के सिक्रूटी गार्ड राष्टिय सुरक्षा गार्ड उनने सो चौरासी इसमी में और आरे एफ रैपिड एक्षन फॉर्स उनने सो बानवे इसमी में तो यह हैं दो टॉपिक अभी तीन टॉपिक अभी हो गया अभी नेक्स टॉपिक पर आते हैं विस्वे के प्रमुख देशो क्या नाम है यह देखेंगे तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह इस से भी सवाल पूशे जाते हैं तो चले देख लेते हैं भारत के संसद को क्या कहते हैं तो संसद ही कहते हैं मिस्र के संसद को पीपुल्स असेंबली कहते हैं नेपाल के संसद को पराष्टिय पंचाय कहते हैं पाकिस्तान के संसद को नेशनल असेंबली कहते हैं रूस के संसद को डियूमा कहते हैं और ब्रेटेन के संसद को पार्लियमेंट कहते हैं ठीक है ना साथ्यों ब्रेटेन के संसद को पार्लियमेंट कहते हैं और चीन के संसद को नेशनल पीपल्स कॉंग्रेस कहते हैं जर्मनी का भून्ट चिक कहा जाता है फ footprints का National Assembly अभेखेगी वहाई पर फरांस और पाकिश्टान का स्यम होत नेशनल असेमबली सहाई संजुक तराचραज अमेरिका का Congress होता है ठीक है ऐरान का मजलिस होता है, बंगला जिसका जाती संगसद, यहां पर देख लिए संथ नहीं संगसद होता है, संगसद, कहिं कहिं आपको यह भी देखने को मिल जागा, तो आप लोग अन्फीज मत हुएगा, ठीक है न, नेक्स्ट, तो यहां पर कुछ नोट लिखा गया है, जैसे धिंग एक्सप्रेस किन को कहते हैं हिमादास को कहते हैं असाम की है और बुटान के संसद को तसंगडू कहते हैं इजराइल के संसद को नेसरेट कहते हैं अफगानिस्तान के संसद को सोरा कहते हैं जापान के संसद को डायट कहते हैं स्वीटेजर लेंड के संसद को फेडरल असेम्ब कहते हैं कि सांतियों यह जितने भी क्लासेस में आपको करवा रहा हूं आप डेली देखे क्लास को और इस क्लासेस एक भी क्यूशन बाहर नहीं जाएगा यह वादा है आप सभी के सांथ और सांतियों यह क्लासेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए और यह अगर आप करते हैं इस classes को daily basis पर तो आपका एक questions भी नहीं चूटेगा सारा questions आपका cover हो जाएगा तो ठीक है ना अभी start करते हैं नया topic फिर से मतपूर्ण खेलों में परते खिलाड़ी हो की संख्या यहां पर देख सकते हैं खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं पहले बात करेंगे सबसे पहले यहां पर देख सकते हो badminton badminton में एक से दो खिलाड़ी होते हैं baseball में 9 खिलाड़ी होते हैं और cricket में 11 खिलाड़ी होते हैं सबको पता है किरिकेट HCF होकी, क्रिकेट और फुटबॉल कितने होते हैं तीनों में 11 खिलाड़ी होते हैं ठीक है न और फुटबॉल में भी 11 बास्केटबॉल में 5 खिलाड़ी होते हैं बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों 5 खिलाड़ी होते हैं और बेस बर में नौग खिक है ना होकिए यहाँ पर देख सकते हो HCF का ट्रेक हेसी eens 1111 11 ये सबको पता है is next अब बात करेंगे उनलो में कितने ख्यंठधेंगे पोलो में चार ख्यंठधे ऐसे आप सभी को पता है पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं चार खिलाड़ी होते हैं देखिए याद करने का ट्रिक पी ओ एलो चार वर्ड हैं तो चार खिलाड़ी हो गए और रगभी फुटबॉल में देखिए ये ऐसा गेम है जिसमें सबसे मैक्सिमम खिलाड़ी होते हैं रगभी नेट बॉल और फिर से वाटर पोलो और कबड़ी इसमें खिलाडियों की संख्या कितने होती है कबड़ी यह तीनों में खिलाडियों की संख्या होती है साथ खिलाड़ी होते हैं कितने खिलाड़ी होते हैं इन सभी में साथ खिलाड़ी होते हैं ठीक है ना साथ खिलाड़ी हो बॉली बॉल में कितने खेलाडी होते हैं छे खेलाडी होते हैं आप यह मत सुचे कि आपके गाहों में कितने खेलाडी खेलते हैं खेलों में तो वैसे तो आप ज्यादा भी खेल सकते हो कम भी खेल सकते हो क्योंकि एक दो खेलाडी की कमी से खेल नहीं रुपता है और ज्याद संक्या होती है दोस्तों एक और अच्छा टॉपिक है बहुत ही important है यहां पर देख सकते हो परमुक्त देशों के परमुक्त खेल अजो national game होते हैं जो country and national game होते हैं वो चीज मैं अभी देखूँगा तो अभी यहां पर देख सकते हो संजुक्त राष्ट अमेरिका का बेसबॉल होता है ठीक है इंगलेंड का क्रिकेट होता है और क्रिकेट किसका किसका होता है और इंगलेंड ऑस्टेलिया का क्रिकेट होता है ठीक है और जपान का जूडे होता है याद रख लेना और एस्पेन का बूल फैटिंग यानि सांडे जूड नेक्स्ट आ किस्तान का दोनों का क्या होता है दोस्तों होकी होता है और ब्राजील का फुटबॉल होता है रसिया और ब्राजील का फुटबॉल होता है ठीक है तो यह देखे हैं हम लोग कुछ महत्पॉर्ण देशों के महत्पॉर्ण खेल ठीक है नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक है यह भी ट्रैक पर खिले जाते हैं बैडमिंटन कोट में खिले जाते हैं बेसबॉल जो है डायमंड में खिले जाते हैं बॉक्सिंग रिंग में खिले जाते हैं किर्कट जो है पीच पर खिले जाते हैं फुटबॉल फिल्ड में खिले जाते हैं और हैंडबॉल जो है कोट में खिले ज जैता है और eskating जो है na escaping ring में खिला जाता है और wrestling जो है जी ओरेना में खिला जाता है हैं आहिसके देखेंगे next topic next topic से भी बहुत ही important questions बनते हैं जैसे बनते ही हैं Already सभी इacxi ocת questions पुझे गये है परमुख राश्टी ये कब जो national cups है और कौन कौन से ट्रॉफियां है जो किस-किस खेलों में दी जाती है तो परमुख तो cup and trophy अभी देखेंगे game cup and trophy तो चली स्टार्ट करते हैं hockey जो खेल है hockey में कौन कौन से पुरुषकार मिलते हैं खिलारियों को तो अजलान साह कप यह इंपोर्टेंट है ध्यांचन ट्रॉफी और आगा खान कप और होकी विश्व कप यह तो इंपोर्टेंट है और चली बात करते हैं फुड़ वर में कौन-कौन से ट्रॉफी दिये जाते हैं तो दुरुएंड कप फिर से आपका रुवर् टैनिस में कौन-कौन से कप दिये जाते हैं और दोस्तों एक सुपरतो कप भी मतलब फुड़ वाल में होता है ठीक है ना लॉन टैनिस में डेविस कप बिम लंडन कप अस्टेलियर ओपन यूएस ओपन और फ्रेंच ओपन जितने भी ओपन है लॉन टैनिस के शेतर में दिय लगा बास्केट बॉल में कौन से ट्रॉफि दे जाते हैं तो फीफा बास्केट वल विस्व कप यह तो मिलता ही है और लैटी ओब्राइन चेंपिनिशिफ ट्रॉफि मिलता है चले बैड्मिंटन में में मलेसिया कप जो राश्टी खेला ना मलेसिया का यह राष्टी अर वी कुछ पुरस्कार हैं तो यह चीजएंसे पूर से कितना क्या-क्या-क्या दे तो यह बहुत पूराना बुक काप एडियाफ है तो यह अपडेट हो गया है तो मैं करेंट अफिर जुब कराऊंगा यह चीज़े कराऊंगा बाकी अभी देखें अभी राज राजदानी भी कहेंगे लड़के कि राज रजधानी बेया कौन करायता है मतलब आप ऐसा क्यों करा रहे हैं इतना इजी पूछता है क्या तो बिल्कुल पूछता है आपके नेवी के ग्याम्स में एक नमबर तो पक्का है चाहे आप ऐसे साथ दे दो या एमर दो कोई भी ग्याम दो आप लोग अगर दिये होंगे तो पता होगा कि एक राज रधानी पूछता ही है ठीका न तो इसलिए कराना तो जडूरी है लेकिन टाइम टेकन वाली बात नहीं होगी यहां पर सीधे समझ लोग कि इस्टेट कितने हैं तो कुछ लोग कहेंगे कि 28 है और कुछ लोग कहेंगे 29 ह बात है किसका सही होगा तो सही किनका है तो आप लोग बताएं किनका सही है तो पहले 29 राज था मैं मानता हूँ पहले 29 राज था बट जम्मो कस्मिर को यूनियन ट्रेटरी बना दिया गया ठीक है न तो अभी कितने राज हो गया सुरी पहले 29 राज था और अभी देखिए 28 राज हो गया एक जो जम्मो कस्मिर है न उसको यूनियन ट्रेटरी बना दिया गया तो अभी एस्टेट की संख्या कितने है दोस्तों 28 एस्टेट है और फिर से यूनियन ट्रेटरी कितना है केंदर सासित परदेश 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 की संख्या दिखिए पहले था जैसे पहले साथ केंदर सासित था फिर बनाया गया जम्मू कस्मिर और लदाक तो जम्मू क दोस्तों दमन एवम दीव दमन एवम दीव और दादरा दादरा एवम नगर हवेली को मर्ज कर दिया गया कि दादरायम नगर हवेली को मर्ज कर दिया गया ठीक है न साथ यह दुनों को मर्ज करके एक यूनियन ट्रेटरी बना दिया गया जिसकी रधानी दमन को कर दिया गया दमन दीव और दादरायम नगर हवेली इसको मर्ज कर दिया गया तो पहले नौ मतलब साथ से नौ हो गया जब जम्मू कस्मिर लादाक बनागा और फिर दो को मर्ज कर दिया गया तो एक तो घट गया ना तो अभी फिलहाल में यूनियन ट्रेटरी कितने हैं यूनियन ट्रेटरी कितने हैं और एस्टेट कितने हैं एस्टेट हैं 28 आप लोग याद रख और बात है कि यह क्लास अगर देखिए इजी है मानता हूं लेबल इजी है बट आपके एक्जामस में इजी ही पुछते हैं ठीका ना तो आप बिल्कुल अच्छे से एकदम केरफुली इस क्लास को दो बार तीन बार जितना बार हो सके रिवीजन कीजिए और बिल्कुल पेड पेडियाफ आपको मिल जाए तो यह पीडियाफ आपको फ्री आफ कॉस है और कहां मिलेगा तो यह टेलिग्राम गूरुप में मिल जागा ठीका ना यहां पर देख सकते हो के अंदरसासीच पर जिस भी अपडेट कर दिया गया और बाकी यहां पर मतलब जो भी है साथ यहांपर देख सकते हो आठके हैं सब्सक्राइज साथ परदेश हैं आट के अंदरसासीच पर देसें और राटे ठक पर पर आते हैं चलिए एक और छोटा सा टॉपिक कवर करेंगे तो यहां पर देख सकते हैं पर मुख सीमा बाउंडरीज को देखेंगे मैक मोहन लाइन भारत और चेन के बीच सीमा बनाती है रेड किलिफ जो है भारत पकिस्तान मैगी नाट जो रेखा है फ्रांस और जर्मनी के संबंद बनाती है 49 वी पैरलल लाइन जो है संजुक्तरस्ट अमेरिका और कनाड़ा के बीच सीमा बनाती है और साथी साथ यहां पर बात करें डूरन डेरेखा किनके किनके बीच सीमा बनाती है तो डूरन डेरेखा किनके किनके के बीच सीमा बनाती है आप लोग कमेंट करक पॉसिबल तो नहीं है बटे होप आप पे आसा रखिए कि आपको जो भी है बिलकुल अच्छे तरीके से करवाया जाएगा बहुत ही मतलब मजबूती से पीडियाफ को बनाया गया और इतना अगर करवा देता हूं आप लोग अगदम अंतक बने रहें और कर लेते हैं तो आपका कोई भी एक्जाम में एक भी सवाल नहीं जाएगा खासकर डिफेंस के एक्जाम में तो यह सब सवाले बिलकुल जेंडरली पूछे जाते हैं ठीक है सब्सक्राइब करें सकते हो और बाकी क्या बोलो दोस्तों वीडियो बनाने में थोड़ा से मेहनत लगता है तो आप बिलकुल आप सपोर्ट करिए और चलिए आसा करता हूं यह क्लास से कैसी लगी आप ज़रूर परतिक्रिया दीजिएगा कमेंट बॉक्स में और ठीक है क् सेम टाइम आठ बजे रात को मतलब डेली क्लासे चल देए तो आप लोग बिलकुल जोड़ना ना बूले नेविपूर एकैडमी यूटूब चैनल पर बिलकुल आप से भी अपने दोस्तों को भी बताईए ठीक है न साती हो चलिए मिलता हूं नेक्स्ट अपडेट के साथ तब तक के लिए जैहिन जैवरत बंदे मातरम